हेलो स्टूडेंट, नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आप देख रहे हैं Gyan sagar Study point। आज की इस वीडियो में हमने अयोध्या में से राम मंदिर के जो प्राण प्रतिष्ठा को लेकर उस अयोध्या में जो मंदिर बनाया गया उसमें कुछ महत्वपूर्ण क्वेश्चन उस से जुड़े हुए हम लेके आए हैं। चलिए शुरू करते हैं। अयोध्या किस नदी के किनारे स्थित है? सरयू नदी। अयोध्या की स्थापना पहली बार किसने की थी? मनु ने। Ayodhya Ram mandir की वास्तुकार कौन है? जो वास्तुकार जिस किसने उसको बनाया है? चंद्रकांत सोमपुरा ने उसको बनाया है। चंद्रकांत सोमपुरा का जो परिवार है वो काफ़ी समय से मंदिरों से संबंधित मंदिर ही बनाते रह, आ रहे हैं। उनका परिवार में सोमपुरा परिवार में चंद्रकांत सोमपुरा जी हैं, निखिल सोमपुरा हैं, आशीष सोमपुरा जी हैं। ये सभी मिलके इन्होंने ही मंदिर का निर्माण किया है। आयोध्या का पुराना नाम क्या है? अयोध्या का नाम फैज़ाबाद है। श्री राम जन्मभूमि मंदिर का शिलान्यास कब किया गया था? जो मंदिर अब बन के तैयार हुआ है उसका शिलान्यास जो है 5 अगस्त 2020 को किया गया था। श्री राम जन्मभूमि मंदिर का शिलान्यास किसके द्वारा किया गया था? इसका शिलान्यास ये है श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा, जो देश के प्रधानमंत्री हैं, उनके द्वारा किया गया था। Ayodhya Ram mandir की ऊंचाई कितने फुट फुट है रखी गई है? तो ये 161, 161 फुट जो है राम मंदिर की ऊंचाई है। हाँ, राम मंदिर की लंबाई 380 फीट, चौड़ाई 250 फीट और ऊंचाई 161 फीट रखी फीट रहेगी। Ayodhya Ram mandir में खंभों की संख्या कितनी रखी गई है? तीन सौ बानवे, थ्री हंड्रेड नाइन्टी टू जो है इसमें पिलर हैं, खंभे हैं, वो हैं मंदिर के अंदर। अयोध्या विवाद पर सुप्रीम कोर्ट का अंतिम फैसला कब आया था? अयोध्या विवाद पर जो सुप्रीम कोर्ट का अंतिम फैसला था वो नौ नवंबर नौ नवंबर 2019 में आया था। जो अयोध्या विवाद पे जो, तो ये क्वेश्चन यहाँ रह गया था इसका आंसर लिखना। तो ये फैसला था 9 नवंबर 2019 को अंतिम फैसला उस कोर्ट का आया था। रामलला की नई जो मूर्ति है उसकी ऊंचाई कितनी है, यह कहाँ तैयार की गई है? जो रामलला की मूर्ति है उसकी ऊंचाई जयपुर में एक मूर्तिकार द्वारा तैयार की गई है और मूर्-, रामलला की जो मूर्ति है वो इक्यावन इंच ऊंची है। अयोध्या में 22जनवरी 2024 को जलाए जाने वाले अगरबत्ती की लंबाई कितनी है? इसकी लंबाई जो है 108 फुट है।
अगरबत्ती को तीन से चार महीने में बनाया गया है। इसको पैंतालीस दिनों तक ये प्रज्वलित रहेगी। ऐसा माना जाता है कि ये जो इसकी लंबाई के हिसाब से ये पंद्रह से बीस किलोमीटर तक इसकी जो सुगंध है वो फैलेगी। और अगरबत्ती का निर्माण गुजरात में किया गया है। इसमें देसी घी और गाय के गोबर से इसको बनाया गया है। तो ये जो अगरबत्ती का वजन है तीन सौ पैंतीस सौ किलोग्राम है। अगला क्वेश्चन है नौ नवंबर दो हज़ार, तो ये क्वेश्चन कहीं गलत हो गया है शायद। ये राम मंदिर बनाने में कितने रुपए का बजट स्वीकार किया गया था? राम मंदिर बनाने में 1800 करोड़ रुपए का जो है वो बजट मंजूर किया गया था। अयोध्या विवाद कितने एकड़ ज़मीन पर चल रहा है? जो अयोध्या में जो विवाद है, जो विवादित जगह जिसका जो झगड़े का जड़ है, कारण है, वो दो पॉइंट सेवन सेवन एकड़ ज़मीन थी जिसके ऊपर ये झगड़ा चल रहा था। अयोध्या विवाद पर सुप्रीम कोर्ट का फैसला कितने दिनों में आया था? ये चालीस दिनों में आया था। चालीस दिन तक हियरिंग होती रही थी, वो चालीस दिन के बाद ये फैसला आया था। अयोध्या विवाद पर सुप्रीम कोर्ट के कितने जजों ने फैसला सुनाया था? पाँच जजों की एक बेंच थी। उन पाँच जजों के जो नाम हैं, न्यायाधीश रंजन गोगोई, न्यायाधीश डी वाई चंद्रचूड़, न्यायाधीश शरद अरविंद बोबड़े, न्यायाधीश अशोक भूषण, न्यायाधीश अब्दुल जंजीर अंजीर है ये आ, ये इन्होंने, तो इसको अंजीर है यहाँ पर, तो ये देख लेना। तो अयोध्या विवाद में सुप्रीम कोर्ट ने अपना अंतिम फैसला कब सुनाया? नौ नवंबर 2019 में सुप्रीम कोर्ट का जो है अंतिम फैसला आया था। ये हमने पहले भी कर चुके हैं इस क्वेश्चन को। अयोध्या में स्थित मस्जिद का क्या नाम था? जो अयोध्या में मस्जिद थी उसका नाम बाबरी मस्जिद थी, क्योंकि ये बाबर के समय में वो बनाई गई थी और उस इसीलिए 1526 में बाबर पहली बार जो भारत में, वैसे तो उसने पहले भी आया था वो, उसके बाद 1528 में इसको मस्जिद यहाँ पर ये बनाया गया था मस्जिद को, तो बाबरी मस्जिद को उसका नाम रखा गया था। राम मंदिर ट्रस्ट के अध्यक्ष कौन बनाए गए हैं? राम मंदिर ट्रस्ट के जो अध्यक्ष हैं वो महंत नृत्य गोपाल दास जी हैं। वो पहले अध्यक्ष हैं इस मंदिर के, क्योंकि अभी बन के तैयार हुआ है। पहले जो अध्यक्ष होंगे वो महंत जी हैं नृत्य गोपाल दास जी। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा किस तिथि को होगी? ये 22 जनवरी 2024 को होने वाली है, वो होगी। राम मंदिर का निर्माण किस शैली में किया गया है? नागर शैली में। जो राम मंदिर का निर्माण है वो नागर शैली में किया गया है। श्री राम मंदिर, राम की मृत्यु के समय उनकी उम्र कितनी थी? तो ये माना जाता है कि उनकी ग्यारह हज़ार एक सौ वर्ष की उनकी उम्र थी, जो जब उनकी इस दुनिया से वो गए तो ग्यारह हज़ार एक सौ वर्ष थी।
राम मंदिर के निर्माण में कितना समय लगा? तीन पॉइंट पाँच साल, मतलब साढ़े तीन साल का समय लगा राम मंदिर के निर्माण में। राम मंदिर के परिसर के चारों कोनों में क्या होगा? इस मंदिर के चारों कोनों में चार मंदिर होंगे और वो मंदिर जो हैं, राम मंदिर परिसर के चारों कोनों पर चार मंदिर होंगे, जिनमें सूर्यदेव सूर्यदेव का मंदिर, देवी भगवती, गणेश भगवान और भगवान शिव की उनको समर्पित होंगे। उत्तरी भुजा में उत्तर की तरफ मतलब माँ अन्नपूर्णी, अन्नपूर्णा का मंदिर होगा और दक्षिण भुजा में हनुमान जी का मंदिर होगा। अयोध्या में स्थित बाबरी मस्जिद कब गिराई गई थी? जो बाबरी मस्जिद है छः दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में इसको गिरा दिया गया था, गुंबदों को तोड़ दिया गया था। अयोध्या में मस्जिद निर्माण के लिए कितनी एकड़ ज़मीन दी गई है? मस्जिद के निर्माण के लिए पाँच एकड़ ज़मीन जो दी गई है। अयोध्या की विवादित भूमि से कौन से ऐतिहासिक घटना जुड़ी है? जो विवादित भूमि है उसमें ऐतिहासिक बाबरी मस्जिद का विध्वंस किया गया था, तो ये यही विध्वंस मतलब उसके गुंबदों को तोड़ दिया गया था, तो यही इसका ऐतिहासिक घटना है। बाबरी मस्जिद का निर्माण कब किया गया था? पंद्रह सौ अट्ठाईस में मीर बक्की के द्वारा इसको बनाया गया था। अयोध्या किस राज्य में स्थित है? स्थित है, ये क्वेश्चन पूरा नहीं हो पाया, इसको देख लेना, उत्तर प्रदेश में है। इसका जो सही आंसर होगा, अयोध्या किस राज्य में स्थित है? उत्तर प्रदेश में स्थित है। राज्य राम मंदिर में कितने मंडप होंगे? तो पांच मंडप हैं। मंडप में एक नृत्य मंडप है, रंग मंडप है, सभा मंडप, प्रार्थना मंडप और कीर्तन मंडप, पांच मंडप होंगे। राम मंदिर का निर्माण किसके द्वारा किया जा रहा है? श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र के द्वारा जो राम मंदिर है वो बनवाया जा रहा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त कितने समय का होगा? तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो शुभ मुहूर्त है वो सिर्फ 84 सेकंड के लिए ही शुभ मुहूर्त है। वो जो 22 जनवरी 2024 को बारह बजकर उनतीस मिनट आठ सेकंड से से लेके बारह बजकर तीस मिनट बत्तीस सेकंड तक का होगा। तो ये जो टाइम है बिल्कुल 84 सेकंड का है, कोई ज़्यादा बहुत बड़ा टाइम नहीं है। और जो शुभ मुहूर्त का जो समय है, भगवान श्री राम की मूर्ति स्थापित करने का समय है, वो बिल्कुल इतना लिमिटेड टाइम है। जब बाबरी मस्जिद तोड़ी गई उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? कल्याण सिंह उस समय उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री थे। अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण किस मुख्यमंत्री के कार्यकाल में पूरा हुआ? योगी आदित्यनाथ के कार्यकाल में जो है अयोध्या में राम मंदिर का निर्माण पूर्ण हो, हो पाया है। और इस समय देश के जो प्रधानमंत्री हैं माननीय नरेंद्र मोदी जी हैं, और उन्हीं के नेतृत्व में ये जो सरकार है वो चल रही है अभी बीजेपी सरकार। तो आपको ये वीडियो कैसी लगी? आप सभी को श्री राम मंदिर के बनने की और उनके प्राण प्रतिष्ठा के मंदिर में होने के बहुत बहुत हार्दिक बधाई। और आप इस को ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। और सभी को, आप सभी को मेरी तरफ से जय श्री राम।